हे गाईज दिस इस मायंक लिखार एक्वीट विशर्च अनालिस्ट आइट स्वस्तिक एड़ स्मार्ट लिमेटेड फ्रेंड्स आइपियो पूंप है और पिछले 10 दिन में यह चोथा आइपियो है जो 25 जनवर से स्टार्ट होने वाला है इससे पहले के हमारे आइपियो स्टोफ क्राफ अपने तीन मेजर ब्रांट के अरिये अपने प्रोड़क्स को मार्केट मिलाती है पहला पिजन दूसरा गलिमा और तीसरा ब्लेक डेकर पिजन इनका वेल्यू फर मनी सेग्मेंट है जहां पर यह लोग प्रेशर कुकर और नॉन स्टिक वेर बनाते हैं गलि अगर हम आईपयो की बेसिक डीटेल्स की बारे में बात करें तो इस आईपयो का टोटल ओफर साइज 412 करोड है जिसमें से 317 करोड का ओफस है और 55 करोड का फ्रेश इशू है यह आईपयो 25 जनवरी से स्टार्ट होके 28 जनवरी को क्लोज होगा और जिसकी मिनिमम बिट कॉ सिफ 10% रहेगा इस IPO में जो भी पैसा OFS के जरी रेज होगा कंपनी उसे यूज नहीं करेगी और जो पैसा फ्रेश इशू के जरी रेज होगा उसे कंपनी अपने लोन्स को पे आफ करने में यूज करेगी अगर हम स्ट्रेंथ की बात करें तो स्टूफ क्राप्ट उन अफ दे लाज़ेस्ट कीचन अप्लाइंस कंपनी है इंडिया में साथ ही साथ इनका प्रोड़क पोर्फोलियो भी काफी बड़ा है कंपनी के strong distribution channel है और साथ ही साथ इनका brand भी काफी famous है वहीं अगर हम risk की बात करें तो कंपनी के promoters के उपर कुछ legal issues चल रहे हैं जिसकी वएसे एक risk खड़ी हो जाती है अगर हम financials की बात करें तो इनका revenue धीरे धीरे बड़ा है वहीं इनका net profit और net margin में अच्छा खासा jump देखने को मिला है अगर हम brand recognition को देखे और company का focus देखे innovation पे तो हम यह expect कर सकते हैं कि आने वाले समय में इनके fundamentals और भी ज़्यादा बैतर होते हुए दिखेंगे 34 के PE पे हम strovecraft के IPO को subscribe creating प्रोवाइट करते हैं only for listing gain हमारे साथ आगे जूड़े रने के लिए subscribe बटन को click करें और bell notification का बटन दबाएं सर्वेभवन्तु धनेना